हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज का ये वीडियो एक Affordable housing प्रोजेक्ट पे आधारित है और ये जो प्रोजेक्ट है ये OSB builder का है जो कि Sector 69 में आया हुआ है। तो उसी पे आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि ये प्रोजेक्ट में आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कैसी लोकेशन है या बिल्डर के क्या क्रेडेंशियल है, तो उसी पे ये चर्चा रहने वाली है। और बाकी अगले भाग में, जो इस वीडियो के अगले भाग में हम Royal Green पे भी कुछ चर्चा करेंगे, क्योंकि Royal Green की भी अभी कुछ हलचल चल रही है मार्केट में, तो उस पहलू पे भी हम चर्चा करेंगे। पहले हम ओएसबी पे चर्चा स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी लोगों के मुझे क्वेश्चन आ रहे थे कि सर ओएसबी में हम लोगों को अप्लाई करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, कैसा बिल्डर है और लोकेशन तो बहुत अच्छी है, Sector 69 में आया है ये प्रोजेक्ट। तो देखिए मेरे पास ऐसे कई सारे क्वेश्चन आ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना एक का मतलब आंसर देते देते तो मैं ऐसे रोज़ हर किसी को आंसर दूंगा, तो इससे अच्छा एक मैं एक वीडियो ही बना देता हूँ इसके ऊपर। तो देखिए दोस्तों, मैं, मैं आपको पहले बता दूं कि OSB builder को पहली बात तो हम इस प्रोजेक्ट पे काम नहीं कर रहे हैं और इस पे हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने के लिए। अब वो इंटरेस्ट क्यों नहीं है, इसीलिए नहीं है क्योंकि बिल्डर के क्रेडेंशियल जो हैं वो बहुत ही आ, मैं कहूँगा प्रभावित हैं, बुरे हैं। और आप इनके पुराने प्रोजेक्ट्स जाके देख लीजिए, ऑल्दो पता नहीं कैसे RERA और टीसीबी वाले इनको अप्रूवल दे देते हैं। इनका एक सेवेंटी में एक प्रोजेक्ट आया था जिस पे मेरे ख्याल से एक ईंट भी नहीं रखी गई है। सेक्टर 109 में एक प्रोजेक्ट आया था जो कि अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन फेज़ में है, जबकि उसके साथ में जो प्रोजेक्ट्स आए थे वो डिलीवर हो गए और लोग वहाँ पे सालों से रह भी रहे हैं। तो ऐसा बिल्डर है यहाँ पे। तो आप देखिए देखिए लोकेशन के ऊपर मत जाइए, लोकेशन लुभावनी हो सकती है बट अगर बिल्डर सही नहीं है तो वो आपको लोकेशन कितनी भी अच्छी हो वहाँ पे आपका कहते हैं ना रहना दूभर हो जाएगा। तो जैसे आप मान लीजिए आप कहीं पे ही रहते हैं, अगर आपका आस पड़ोस भी अच्छा नहीं है, आपकी लोकेशन कोई बहुत अच्छी है, तब भी वहाँ पे आपको रहने के लिए जो वहाँ की कठिनाइयाँ फेस करते हैं आप। तो इस तरह से बिल्डर को आप लीजिए, बिल्डर भी आपके साथ ही रहता है उस सोसाइटी में, क्योंकि पाँच साल वो मेंटेन करता है उस सोसाइटी को। तो जिस बिल्डर की आ, मैंने आ, जो इस तरह से सोच हो, जैसे ओएसबी है या माहिरा है या और एक दो बिल्डर के अगर हम नाम लें, जैसे Royal Green का भी हम नाम ले सकते हैं यहाँ पे, जिनकी सोच इस तरह से है, पहले से ही वो आ, इतना मनी माइंडेड है और जनरल पब्लिक को कुछ समझते नहीं हैं, तो वो आने मतलब आपको कैसे सर्विसेज देंगे। क्योंकि देखिए आपको फ्लैट कहीं ना कहीं अगर मिल भी जाए अगर फ्लैट मिल गया तो वहाँ सर्विसेज नहीं मिलेंगी तो आप वैसे भी नहीं रह पाएंगे। अगर मान लीजिए जैसे आपके घर में आ, कोई इशू आ गया, प्लम्बिंग इशू आ गया, कोई इलेक्ट्रिकल इशू आ गया और वहाँ पे कोई सुनवाई नहीं कर रहा है तो आप कैसे रह पाएंगे? तो ऐसी सोसाइटी में चाहे वो अच्छी से अच्छी लोकेशन पे क्यों ना हो, बट लोग रहना नहीं पसंद करेंगे। और सोसाइटी की वैल्यू, ठीक है, लोकेशन मैं कहता हूँ मैटर करती है, ये लोकेशन के लिए हम कहते हैं कि लोकेशन अच्छी हो तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर मेंटेनेंस नहीं है बिल्डर की तो लोकेशन भी कुछ नहीं कर पाएगी और उस प्रॉपर्टी के जो दाम हैं वो नहीं बढ़ पाएंगे। आप ज, आप जाके रीसेल मार्केट चेक कीजिए, रीसेल में क्या होता है, लोकेशन से ज़्यादा प्रेफरेंस लोग आजकल देते हैं मेंटेनेंस को और आ, मतलब सर्विसेज जो बिल्डर दे रहा है। अगर उस सोसाइटी की मेंटेनेंस अच्छी है, सर्विसेज अच्छी हैं तो लोग उसे प्रेफर करते हैं रादर लोकेशन को देख के। तो जबकि फ्रेश जब प्रॉपर्टी लोग ख़रीदते हैं तो उसमें सबसे पहली जो प्रेफरेंस देखते हैं वो लोकेशन, क्योंकि जो मैंने देखा है कि जो फ्रेश प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, वो मैक्सिमम लोग आ, मतलब मिक्सअप मिक्सचर होता है, जो मैक्सिमम जो लोग होते हैं वो मिक्सचर होता है, मिक्सचर होता है इन्वेस्टर का और एंड यूज़र का। तो एंड यूज़र तो देखिए मतलब जो होता है उसको तो अपने लिए रहने के लिए चीज़ लेनी है, तो वो इधर उधर से सुनता है, कुछ अपनी आर एन डी करता है और जो चीज़ें समझ आती हैं तो वो ले लेता है, लोकेशन को भी देखता है, ले लेता है। बट जो मोस्टली इन्वेस्टर होते हैं तो वो तो लोकेशन पे इसलिए पैसा लगाते हैं कि चलो हम रहना तो हमने है नहीं और ये चीज़ों को हम जैसे अंडर कंस्ट्रक्शन अंडर कंस्ट्रक्शन से कंस्ट्रक्शन स्टेज पे चीज़ें आएंगी तो हमें सेल आउट कर देंगे। तो इसलिए आप मतलब भ्रमित ना होइए और बिल्डर का बैकग्राउंड ज़रूर देखिए, ट्रस्टेड बिल्डर पे जाइए, अफोर्डेबल में भी कुछ ट्रस्टेड नेम है उन्हें आप देखिए, उनके प्रीवियस प्रोजेक्ट को देखिए, नए बिल्डर की नई लोकेशन पे लुभावत ना हुई है, क्योंकि देखिए लोकेशन लुभावनी हो सकती है बट जब तक बिल्डर अगर अच्छे से सर्विसेज नहीं देगा, मेंटेन नहीं करेगा सोसाइटी को, तो आपकी सोसाइटी की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। और तो मेरा कहने का मतलब यही है कि देखिए OSB को आप वेरीफाई कीजिए, अपने खुद जाके देखिए इनके प्रोजेक्ट्स में, इनके पुराने कस्टमर से रिव्यू लीजिए, तो वो आपको इनकी असलियत बता देंगे कि किस तरह का ये बिल्डर है। और इसीलिए हम इस प्रोजेक्ट पे काम नहीं कर रहे, मेरी तरफ से तो ना है, क्लियरली ना है। और लोकेशन क्या है, मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छी है, प्राइम, मैं तो कहता हूँ गोल्फ कोर्स रोड पे भी ये प्रोजेक्ट होता तब भी मैं अपने कस्टमर को ना ही कहता इस प्रोजेक्ट में अप्लाई करने के लिए, क्योंकि जिस तरह से बिल्डर की मंशाएँ हैं और जो दिख रही हैं, इसके पुराने प्रोजेक्ट्स को आप देख के आइए और वहाँ पे देखिए हालात देखिए और लोग कितने परेशान हैं, तो वो चीज़ें आप नोटिस करें। और बाद में ये भी देखिए कि अगर कहीं खुदा न खास्ता इसने ये प्रोजेक्ट डिलीवर भी कर दिया तो बाद में किस तरह से ये आपको सर्विसेज देगा, वो आप सोच के ही इसमें जाइए।
तो मैं हमारी तरफ से तो ना है, बाकी आप आपका अपना निर्णय है, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। और अभी देखिए जो दूसरा, जैसे मैंने आपको बताया था कि दूसरे भाग में हम रॉयल ग्रीन पे चर्चा करेंगे, तो रॉयल ग्रीन के ऊपर मुझे बहुत ही शर्म के साथ कहना चाह पड़ रहा है कि कुछ लोग हैं हमारे इंडस्ट्री से जो रॉयल ग्रीन जैसे बिल्डर को भी सपोर्ट कर रहे हैं और तथाकथित उसकी जो यूनिट है उनको ब्लैक करने में मार्केट में सहायता कर रहे हैं। और जो यूनिट है उसकी जो हाँ कीमत जो एक जनरल पब्लिक को चीज़ें मिलनी चाहिए थी वो यूनिट मार्केट में ब्लैक हो रही है। पैंसठ पैंसठ लाख रुपए की यूनिट ब्लैक की जा रही है। पर मैं यही कहता हूँ जो पैंसठ लाख रुपए की इस लोकेशन पे, मान लीजिए sixty two golf course extension road पे अच्छी लोकेशन पे ये प्रोजेक्ट है, बट इसमें सिक्सटी फाइव लाख रुपीज़ अगर आप बर्बाद कर रहे हैं अपना अच्छा, इससे तो अच्छा है कि आप दो टू बी एच के लीजिए, अट्ठाईस अट्ठाईस लाख के दो टू बी एच के आते हैं, इससे ज़्यादा रेंट फेच करके देंगे, इससे ज़्यादा अच्छी रीसेल वैल्यू मिलेगी। और सबसे बड़ी बात है कि बिल्डर अच्छा, एटलीस्ट जो बिल्डर अच्छा हो उसमें लीजिए, क्योंकि कल को सर्विसेज जो है ना, मैं मैं बता रहा हूँ आपको, आप रीसेल में चेक कर लीजिए, सर्विसेज बहुत मेन मुद्दा होता है किसी भी प्रॉपर्टी की रीसेल वैल्यू बनाने के लिए। तो अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं यार वो गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे है या SPR road पे है तो उसकी अच्छी रीसेल वैल्यू बन जाएगी, ऐसा कभी भी नहीं है। यहाँ पे भी कुछ प्रॉपर्टीज़ आप आज भी चेक कीजिए, गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे भी कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ मिल जाएंगी, अंसल एसेंशिया में जाइए, कुछ उनकी प्रॉपर्टी जो बिक नहीं रही हैं, और कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं मतलब ऐसे गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे जहाँ पे सर्विसेज का अभाव है और बिल्डर सोसाइटी पे ध्यान नहीं दे रहा है, तो वहाँ पे चीज़ें बस से बदतर हो रही हैं। ऐसा ही SPR road पे भी आपको देखने को मिलेगा, तो आप उस पर मत जाइए। लोकेशन को तो ठीक है आप एक ठीक है एडवांस दें, मतलब तवज्जो दें, बट लोकेशन के साथ साथ बिल्डर पे भी तवज्जो दें। तो अगर रॉयल ग्रीन की लोकेशन अच्छी है, बट जैसे बिल्डर का आपने देखा ही है कि जनरल पब्लिक के साथ धोखा करके सारी यूनिट ब्लैक कर रहा है मार्केट में, तो ऐसे बिल्डरों के साथ ना जाइए और पैंसठ पैंसठ सत्तर सत्तर लाख रुपए ऐसे बिल्डरों को मत दीजिए। इससे अच्छा तो दो नॉर्मल ड्रॉ में थ्री बी एच के लीजिए, अट्ठाईस अट्ठाईस लाख रुपए में आप भरिए। चाहे आपके घर में एक अगर पेरेंट्स के नाम पे भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है उनके नाम पे ले सकते हैं, अपने नाम पे ले सकते हैं, और उसे आप आराम से आ, सेल कीजिए या फिर उसको रेंट आउट कीजिए। इससे अच्छी मैं कह रहा हूँ रेंटल वैल्यू निकलेगी, इससे अच्छी रीसेल वैल्यू निकलेगी। और अच्छे बिल्डर का लीजिए जिसकी बिल्डर की रेपुटेशन हो, जिसने ऑलरेडी जो कि कुछ प्रोजेक्ट है डिलीवर कर दी हो, जिसे आप देख के, जैसे आ, हम बात कर रहे हैं जैसे सिग्नेचर की बात कर सकते हैं, यहाँ पे हम जेएलएस की बात कर सकते हैं, इवन दो पिरामिड की बात कर सकते हैं, एमआरजी की बात कर सकते हैं, जिनके एटलीस्ट इन्होंने अफोर्डेबल में एक नाम तो बनाया है ना।
अब कुछ लोग कहेंगे कि इनके सर अफोर्ड प्रोजेक्ट कम आ रहे हैं। मैं मानता हूँ कि प्रोजेक्ट कम आ रहे हैं, बट आप इनमें देखिए अगर आपका चांसेस और आते भी हैं तो इसमें बहुत मारा मारी होती है क्योंकि बिल्डर अच्छा है, ये भी मैं बात बात मानता हूँ। तो बट अगर आप पैंसठ लाख रुपए में एक यूनिट ले रहे हैं, मैं मान लीजिए कितना अट्ठाईस लाख की चीज़ को आप मान लीजिए आप पैंसठ में तो डबल से ज़्यादा की कीमत आप उसके लिए दे रहे हैं, तो यहाँ पे आप प्रीमियम दे के भी ले सकते हैं। एम क्यू वाली यूनिट यहाँ पे जो अच्छे बिल्डर हैं उनकी प्रीमियम दे के ले लीजिए ना भाई। अगर आपको डाउट है आपका ड्रॉ में नहीं निकलेगा तो उनकी प्रीमियम दे के ले लीजिए, वो आपको ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट दे के जाएगी। लोकेशन का जैसे मैं बताया कि लोकेशन का क्या करिएगा, अगर बिल्डर ही वहाँ पे सर्विसेज नहीं दे रहा है, बिल्डर की आ, कोई आ, मैं कह रहा हूँ कि कंस्ट्रक्शन भी नहीं हो रही, सर्विसेज के दूर की बात है, अगर आपको पोजीशन ही ना दे तो लोकेशन का क्या करेंगे। अभी जैसे मैंने हाल फिलहाल में एक यशिका का भी प्रोजेक्ट आया था, तो यशिका के लिए हम लोगों ने काम नहीं किया था, आ, पर मार्केट में काफ़ी लोगों ने उस पर भी काम किया था। तो आ, हमने कहा था भी जैसे जिसको भरना है अपने लिए अपने आप भर लीजिए, और हम तो इस पे पर काम नहीं कर रहे हैं इस वाले पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे। तो देखिए ना, आज उसका Loan कौन कर रहा है, कौन सा बैंक उसका Loan कर रहा है, I I F L. I I F L loan कर रहा है। अब जिनका लोगों का निकल गया वो लोग पछता रहे हैं क्योंकि नौ नौ परसेंट का इंटरेस्ट है। तो ये बिल्डर की क्रेडेंशियल्स पे बहुत कुछ डिपेंड करता है आपका आगे आने वाला फ्यूचर कैसा रहेगा उस प्रॉपर्टी को लेके। तो इसीलिए ब्रांडेड प्लेयर्स के साथ जाइए, ट्रस्टेड प्लेयर के साथ जाइए, अफोर्डेबल में भी कुछ लोग नाम बना चुके हैं उनके साथ जाइए, चाहे उनके साथ आप नॉर्मल ड्रॉ में जाइए, किस्मत अपनाइए, या फिर अगर नहीं तो आप शॉर्ट शॉर्ट यूनिट ले लीजिए उनसे। कम से कम वो आपको कुछ तो सर्विसेज देंगे ना, कुछ तो सर्विसेज के नाम पे आपको चीज़ें मिलेंगी जिससे आपकी रीसेल वैल्यू या प्रॉपर्टी में एटलीस्ट रहने लायक चीज़ें होंगी, जो कि नए बिल्डरों के साथ नहीं है। अभी इनका कुछ नहीं पता, इनका आता पता कुछ नहीं है, और ये जिस तरह से अभी चल रही है मार्केट में चीज़ें, तो इनको देखते हुए तो इनके साथ कभी भी नहीं जाना चाहिए। और जो लोग ऐसे बिल्डरों के लिए काम कर रहे हैं ब्रोकर सिर्फ एक अपने लालच में, तो उन्हें शर्म आनी चाहिए और उन्हें सोचना चाहिए कि हाँ हम किसका, आ, किसका साथ दे रहे हैं और आ, कैसे लोगों का पैसा डुबा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बस इस वीडियो में इतना ही था। मैं आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि जो ओएसबी के ऊपर क्लैरिटी मांग रहे थे कि ओएसबी पे अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो मैंने अपना क्लियर वर्डिक्ट दे दिया, मेरी तरफ से ना है, बाकी आपकी अपनी इच्छा है, जैसा आप करें चाहें तो वो कर सकते हैं। इसमें तो देखिए किसी की अगर अपनी इच्छा है भाई पैसा डुबाना ही है तो डुबा सकता है, बड़ी खुशी से डुबाए, हमें कोई इसमें एतराज़ नहीं है। और बाकी देखिए आज रात को लाइव सेशन है, आठ बजे चैनल पे, तो उस पर बेसिकली जो लाइव सेशन रखने का मेरा मोटिव है, क्वेश्चन और कुछ आंसर्स रहेंगे आप लोगों के जो हम कमेंट में आप दे के पूछ सकते हैं, तो उसका मैक्सिमम कोशिश करेंगे उनका आंसर देने के लिए। तो उस लाइव सेशन में ज़रूर जुड़ेगा, रात को आठ बजे चैनल पे रहेगा ये लाइव सेशन। तो उम्मीद करता हूँ आप भारी मात्रा में इस पे जुड़ेंगे और काफ़ी चीज़ों के ऊपर मैं इसके ऊपर आपको क्लैरिटी दूंगा। मोस्ट मैक्सिमम एक घंटे का ये सेशन रहने वाला है, बाकी देखेंगे अगर डिस्कशन और फर्दर आगे गया तो बढ़ भी सकता है टाइम। तो चलिए दोस्तों, मैंने अपना वर्डिक्ट दे दिया, ओ एस बी ऊपर क्लैरिटी दे दी और Royal Green जैसे बिल्डरों के बारे में कहानी बता दी आपको कि अगर आपको फिर भी अपने सही लगता है अपना डिसीजन और आप जाना चाहते हैं इनके साथ, तो फिर देखिए सर मैं कुछ नहीं कह सकता, आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं पे अंत कर देते हैं और अब आपको जल्द मिलेंगे इसी तरह के इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। और लाइव सेशन को भूल मत जाना, रात को आठ बजे आ रहा है लाइव सेशन, तो उस पर तो ज़रूर मिलते हैं। तो तब तक के लिए दोस्तों bye bye and take care.